पूरा मामला और आपको बता दे की विधायक राजा भाया की मुश्किले बढ़ सकती हैं। पूरा में ड्यूटी के दौरान जिया उलहक की हत्या कर दी गई थी। पूरा मामला दे के सभी को पता है कि दो मार्च 2013 का है जब ग्राम प्रदान नन्य आदो की हत्या करी थी। और उसकी जाच में वहाँ पर ड्यूटी जिया उलहक वहाँ पर पहुंचे तो ये देखा गया था कि उस भीड में से किसी एक ने गोली मार कर जिया उलहक की हत्या कर दी थी। और ये बताया गया था कि वो जो है वो राजा भाईया का साथी बताया गया था। पर राजा भाईया ने लाई डिटेक्टर टेस्ट के लिए कहा था। लाई डिटेक्टर टेस्ट भी 2013 में कराया गया था। लेकिन अब देखिए सुप्रीम कोट ने हाई कोट के उस आदेश को दरकिनार कर दिया है बलकि जो ट्राइल कोट ने अपना एक आदेश दिया था उसको बहाल किया है। राजा भाईया की जो भूमिका की जाच है देखिए अब वो CBI करेगा। जाच रिपोर्ट में रोक लगा दी गई थी और ये कहा गया था कि अब इस पर आगे जाच नहीं होगी। लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि एक बार फिर से राजा भाईया के उपर दिक्कते बढ़ सकती है क्योंकि जो जियाउल हक की पत्ती है परवीन आजाद एक तरीके से उनको बड़ी राहत मिली है। जश्टिस अनिरुद बोस और वही पर जश्टिस बेला हैं त्रिवेदी ने जो पीट है इनकी इनों ने जियाउल हक की पत्ती परवीन अजाद की याचिका पर ट्राइल कोट का जो फैसला है उसको बहाल कर दी और ये कहा है कि जाच के निर्देश देने में मजिश्ट्रे के तमाम गंभीर आरोब थे जिसके बाद राजा भाया की मुश्किले बल सकती है सीबियाई इस मामले की जाच करने जा रही है विधायक राजा भाया में उनका नाम सामने आया था और अब उनकी भूमिका की जाच एक बार फिर से होने जा रही है